जैसा कि अभी हम लोगों का निपुण भारत प्रशिक्षण चल रहा है, जो चार दिवस का है और बीआरसी पर चल रहा है। इसके अंतर्गत मैंने प्रथम दिवस के प्रशिक्षण का प्रतिवेदन लिखा है और इसको मैंने सुंदर ढंग से सजाने का प्रयास किया है। तो देखिए, इसको मैंने ऐसे यहाँ पे थोड़ा सा कागज़ का फ्लावर वगैरह बना करके लगा दिया है कि देखने में अच्छा लगे। और आगे देखिए, मैंने इसको थोड़ा मैजिक रूप देने का कोशिश किया है। जैसे ऐसे इसको खींचते जाएंगे यहाँ से नीचे से, तो ये सारे पेज खुलते जाएंगे। तो इसमें देखिए, मैंने सबसे पहले पेज पे लिखा है, निपुण भारत चार दिवसीय प्रशिक्षण प्रतिवेदन प्रथम दिवस, प्रस्तुतकर्ता मेरा नाम और मेरे विद्यालय का नाम। फिर इसके बाद अगला पेज आता है, तो अगले पेज पर मैंने लिखा, आज दिनांक बारह नौ बाईस दिन सोमवार को चार दिवसीय निपुण भारत प्रशिक्षण के प्रथम दिवस का प्रारंभ हुआ, जिसमें प्रार्थना हे शारदे माँ और राष्ट्रगान से हुआ। यह प्रशिक्षण कुल नौ सत्र में संपन्न हुआ। अब अगला पेज है सत्र एक। सत्र की शुरुआत एआरपी श्री कन्हैया लाल यादव जी के द्वारा सभी प्रतिभागियों का परिचय लेकर किया गया। इसके पश्चात सभी प्रतिभागियों ने अपना पंजीकरण एवं प्रशिक्षण के पूर्व आकलन के लिए गूगल फॉर्म भरा। इसके पश्चात टी ब्रेक किया गया। अब अगला पेज है सत्र दो। सत्र की शुरुआत एआरपी श्री शशिकांत यादव जी के द्वारा किया गया। इसमें निपुण लक्ष्य उद्देश्य और अधिगम लक्ष्यों को समझना टॉपिक पर विस्तृत रूप से चर्चा की गई। निपुण भारत में NIPUN means National Initiative for Proficiency in Reading with Understanding and Numeracy, राष्ट्रीय मूलभूत साक्षरता और संख्या ज्ञान, जिसमें समझ के साथ पढ़ना लिखना, बुनियादी गणितीय संक्रियाएं, जीवन के बुनियादी कौशल, अधिगम रिक्तता पर विस्तृत रूप से चर्चा की गई और बताया गया। फिर सत्र तीन है। सत्र की शुरुआत एआरपी श्री कन्हैया लाल यादव जी के द्वारा किया गया, जिसमें कोविड नाइन्टीन के कारण हुई अधिगम क्षति और उससे निपटने की योजना पर चर्चा की गई, जिसमें बताया गया कि कोविड नाइन्टीन के कारण बच्चों की पढ़ाई तथा बुनियादी भाषा एवं गणित की समझ किस तरह प्रभावित हुई है, इससे निपटने के लिए क्या-क्या रणनीतियाँ होनी चाहिए।
अब अगला पेज है सत्र चार। सत्र की शुरुआत एआरपी श्रीमती गीता त्रिपाठी जी के द्वारा किया गया, जिसमें सीखने के सिद्धांत पर विस्तृत रूप से चर्चा की गई, जिसमें प्रतिभागियों का पांच समूह बनाया गया। प्रत्येक समूह को दो दो टॉपिक दिया गया, जिस पर प्रतिभागियों ने आपस में चर्चा करके अपना प्रस्तुतिकरण किया, जिसमें मीनू मैडम के द्वारा भावगीत एक बुढ़िया ने बोया दाना और मेरे द्वारा आई बंदर की बारात नामक भावगीति गीत का प्रस्तुतिकरण किया गया। इसके बाद लंच ब्रेक हुआ। अब सत्र पाँच में सत्र की शुरुआत एआरपी श्री कन्हैया लाल यादव जी के द्वारा किया गया, जिसमें उनके द्वारा उत्साहवर्धक गतिविधि शेर, बंदूक और दीवार कराई गई। अब सत्र छः में सत्र की शुरुआत एआरपी श्रीमती गीता त्रिपाठी जी के द्वारा किया गया। इसमें अकादमिक सत्र 2022-23 में भाषा पर कार्य करने की योजना पर विस्तार से चर्चा की गई, जिसमें संतुलित भाषा शिक्षण पद्धति, मौखिक भाषा विकास, शब्द पहचान, डिकोडिंग, ब्लेंडिंग, उभरता लेखन पर विस्तार से बताया गया। इसके पश्चात एआरपी श्री शशिकांत यादव जी के द्वारा प्रेरणा गीत चलो गीत गाओ कि गा गा के दुनिया को सर पे उठाओ का प्रस्तुतिकरण किया गया। अब अगला है सत्र सात। सत्र की शुरुआत एआरपी श्री कन्हैया लाल यादव जी के द्वारा किया गया, जिसमें बुनियादी साक्षरता की वार्षिक योजना पर विस्तार से चर्चा की गई, जिसमें 22 सप्ताह के कार्यक्रम पर चर्चा की गई। सावधिक आकलन भाषा का नौवें सप्ताह व अठारहवें सप्ताह में और गणित का ग्यारहवें सप्ताह और बाईसवें सप्ताह में किया जाएगा, इस पर चर्चा की गई। अब आगे है सत्र आठ। सत्र आठ की शुरुआत एआरपी श्री शशिकांत यादव जी के द्वारा किया गया। इसमें साप्ताहिक एवं दैनिक शिक्षण योजना की संरचना पर विस्तार से चर्चा की गई। इसके बाद टी ब्रेक हुआ। अब अंत में लास्ट और अंतिम सत्र नौ एआरपी श्री शशिकांत यादव जी के द्वारा प्रथम दिवस का प्रशिक्षण का समेकन किया गया। धन्यवाद।